नमस्कार साथियों श्वागत है आप सभी का आज की इस वीडियो में वर्तमान की कुछ खास ख़बरें हैं जो की प्रॉपर तरीके से आपके मद्द में साजा करेंगे दरसर इन सारी सीजों का आप सभी को काफी बेसर भी से इंतिजार था पहली ख़बर UP के इंदर सिक्षकबर्दी को लेगर के हैं UP के इंदर TET सुपर TET notification को लेगर के हैं वहीं दूसरी ख़बर की हम बात करें तो बिहार सिक्षकबर्दी का जो तीसरा चरण हुआ उसके result को लेगर के उसकी final answer की और उसके cut-offs को लेगर के है कि कितने cut-offs पर इस बार चैन होगा औ आपके मतलबे साजा होंगी जो भी साथी नए जुड़े हैं चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब भी करने अब यहां पर हम बात करें खबरों की तो आप सभी को पता है यूपी के अंदर सिक्षक बर्दी को लेकर की काफी विवाद वर्दमान में चलना है न हाल ही में नया जिट्चा सेवा चैन आयोग में अध्यक्ष जी जो की कीर्थी पांडेजी थी इनका चैन हुआ था अब इसके बाद से भी मामला लटकता नजर आया था जहां पर कहा यह गया कि जब तक अभी एक्जाम कंट्रोलर की नियुक्ति नहीं होती तब तक अभी प परिच्छा नियंत्रक के रूप में इनका चैन हो चुका है अब एक्जाम कंट्रोलर अद्यक्ष और सारे यानि की कहा जाए सारे जितने भी कर्मचारी है सभी का चैन हो चुका है तो अब केवल और केवल बचा है सिख्षक बढ़ती कलेंडर जारी करना अब जो चातर प्र नहीं की तो 19 तारीक से हम महाधरना करेंगे फिलाल के लिए इस पर भी काफी दबाव में आएगा आपका सेवा चैन आयुक और कहीं न कहीं हो सकता है कि इसी दबाव में एक्जाम कंट्रोलर की जल्दी से आननफारंग में नियुक्ती भी की गई हो इससे अब चीजें क्या अब प्रक्रियाएं तेज होंगी अब आयो के बहाने नहीं होंगे कि हमारे पास अभी कर्म जारी नहीं है अभी एक्जाम कंट्रोलर नहीं है यह सारी चीजें अगर नहीं माना गया है तो उन्हें नेगलेट किया अब इसमें दो प्रकार से नंबर दिये जाते हैं पहला तो common number, common number में होता है कि अगर एक प्रश्न गलत है आयोग का और सभी ने उस पर अपनी प्रकिरियाई दी हैं लेकिन उसमें उत्तर ही गलत रखी गए हैं तो सभी को एक-एक common number दिया जाता है लेकिन इसमें होता क्या है कि सभी का नुकसान हो जाता है जिनोंने सही किया है उनका भी और जिनोंने गरत किया उनका benefit हो जाता है तो इसको लेगर इस बार प्रकिर्याएं थोड़ी उटी की गई कि इसमें आपका किया क्या गया कि एक अंक को एक प्रश्न को ही हटा दिया गया यानि 1500 प्रश्न थे तो 149 प्रश्नों में से ही अब पर आपका डिलीट दिखेगा अगर आपने उस पर आपतियां दर्ज की होंगी तो तो इसमें काफी शात्र कह रहे हैं तो एक प्रश्ण डिलीट किया गया कॉमन नंबर देने के बजाए में ये भी ठीक प्रतिया थी इससे भी किसी का नुक्षान नहीं होने वाला अब जो मेरिट बनेगी वो 149 में से ही बनेगी अब इसमें बात आती है कॉट आफ की देखिए इसमें काफी शात्र करें हमारे इतने नंबर है क्या हम क्लियर कर इसमें 50, 55, 65 और 70, 75 इसके वीच में काफी ज्यादा कंफ्यूजन है तो इसमें कट आफ की अगर हम बात करें अगर आप जनरल की हैं मेल केंडिडेट है अभी कट आफ लिष्ट नहीं जारी होई है लेकिन मैं पर्सनल अनालिसिस से बता रहा हूं कि अगर आप मेल केंडिड जैसे अगर आप OVC के हैं इसमें 2-3 नमबर मेल वाले से अगर मेल थे मैं OVC तो उसमें से कम कर देए यानि टोटल मान कर चले 75 पलस हैं तो OVC वाले अपना क्लियर आप चले और इसके नीचे नीचे अब 50 पलस हैं तो SC वाले अपना मान कर चले वैसे पिछली बार अगर गया था तो 49-40 नमर पे SC का सेलेक्शन हुआ था लेकिन यहां आकड़ा थोड़ा कहा जाए मोटा मोटी आकड़ा यहां पर लिया जा रहा है तो यहां पर आप वही मान का चले 50 प्लस है तो अगर तो अपने आपको मान सकते हैं कि हम क्लियर है अब नोटिफिकेशन की बाद आती है कि ट्यारी वोर का नोटिफिकेशन कब तक आएगा तो अब देखिए जब तक इसका रिजल्ट नहीं आता भरतियां यह वाली कम्प्लीट नहीं होती तब तक इसका पूरी तरह से रित प्रितियां नहीं जारी होंगी तब तक यह कैलकुलेशन नहीं हो पाएगा कि हमें कितने पदोपन लोटिफिकेशन निकालना है ट्यारी फोर के लिए मैंने आपको कई बार बताया है आप इस महीने का इस साल का एकदम लास्ट वाला मन्त मान कर चले यानि दिसंबर आप मा लास्ट वाल की खबरें थी मैंने सोचा प्रॉप पर्ली आपके मैंदे में साजा करें